एक ओल्ड बिजनेसमैन अपने लिए एक यंग वाइप बाई करता है उसे उसके साथ पेंटिंग बनानी थी तो एक पेंटर को उन्होंने हायर किया पर उस पेंटर के साथ ही उसके वाइफ का अफेर हो जाता है इसके बाद स्टोरी में बहुत सारे अलग-अलग ट्विस्ट जाते हैं अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारे मुवी टुली फिवर 2017 की एक हॉल्योड ड्रामा रोमेंटिक मुवी में देखेंगे अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीजे से लाइक और कमेंट जरू कर दिजेगा अब बिना किसी दरी के एक्स्पलिशन स्टार करते हैं मुवी की स्टोरी हमें मरिया बता रही है इसके बारे में बाद में पता चलेगा हमारी मुवी का टाइम था 1600 का और इस टोरी एमस्टर डैम की है उस समय टूली फ्लावर के लिए बहुत सारा डिमांड था बहुत दूर से लोग इन्हें पाई करकर लाते थे और इन इंदी नननने सोफिया को एक बहुत इअमीर बिजनेसमैन को सेल कर दिया उससे समझाती है कि अगर तुम यहाँ पर रही तुम्हारी लाइफ आगे हारट होकी टूकि और बिजनेसमैन के साथ तुम एक अच्छी लाइफ ड़ी सकती है सोफिया भी इस बात के लिए मान गई और बिजनेसमैन से वो शादी कर लेती है ये बिजनेसमैन हमारा और एक में गैरेक्टर है इसका नाम था कॉर्नेलिस कॉर्नेलिस की एज ज़रा ज़ादा थी है उसकी फर्स वाइफ की डिलेवरी के वक्त टेथ हो गई थी वो एक बेटा चाहता था इसे वज़े से उसने सोफिया से शादी की थी अब बहुत सारा टाइम गुजर गया पर फिर भी सोफिया प्रेगनन्ट हो नहीं रही थी कॉर्नेलिस का फ्रेंड उसे कहता है तुम्हें सोफिया को छोड़ देना चाहिए पर कॉर्नेलिस से करने के लिए रेड़ी नहीं था वो सोफिया के लिए केर करने लग गया था उनके घर पर एक मेड काम करती थी इसका नाम है मारिया और मारिया ही हमें ये स्टोरी सुना रही है आजकल मारिया खाने में बहुत ही जादा फिश ला रही थी Cornelis से बात नोटिस करता है उसने बुचा क्या तुमें फीश वाले से प्यार हो गया है वो सिर्फ मज़ा करा था पर एक्चॉल में मारिया को फीश वाले से प्यार हो गया था उसका नाम था विलियम रात में विलियम छुपकर मारिया के पास आ जाता और ये दोनों इंटिमेट हो जाते है सोफिया और कॉर्नेलिस कंटिनूसली प्रेगनन्ट होने का ट्राइ कर रहे थे पर कुछ भी हो नहीं रहा था ये प्रावलम लेकर फिर सोफिया एक डॉक्टर के पास गए तो सब कुछ उससे बदाती है तो डॉक्टर डारेक्ली उसके साथ इंटिमेट होने के लिए रेडी था वो उसे अपने बेड्रूम में लेकर गया फिर सोफिया ने रियलाइस किया कि ये करना क्या चाहता है उस पर वो गुश्सा हो गए उसे स्लैप करकर वहाँ से ओ चली जाती है वो हमेशा गौड को प्रेक कर दी थी कि वो जल से जल प्रिंगनेंट हो जाए एक दिन कॉर्णेलिस को लगा कि उसे सोफिया के साथ एक पोट्रेट पेंटिंग बनानी चाहिए उनकी इस सीटी में एक न्यू आर्टिस इमर्ज हो रहा था जिसका नाम था जान लगी थी पेंटिंग करते हो है सोफिया के पास आने की वो कोशिश करता था कॉर्नेलिस हमेशा आपने बिजनेस के बारे में बात करता पर जान और सोफिया की बीच आखोई आखों में बात चल रही थी जैसे कि हमें पता है इनकी मेर्ड मारिया का विल्यम के साथ अफेर चल रहा है विल्यम चाहता था कि वो जल्दी से अमिर बन जाए ताकि मारिया को बहुत अच्छी सी लाइफ दे पाए इनकी सिटी में जल्दी अमिर बनने का एक ही रास्ता था और वो था टूलिफ फ्लावर की ट्रेडिंग करना यही ट्रेडिंग करना विल्यम ने स्टार्ट कर दिया एक दिन सोफिया की पेंडिंग बनाते हैं वक्त जान ने रियलाइस किया कि उससे प्यार करने लग गया है सोफिया को भी यही बात रियलाइस हो रही थी उसे लगता है कि यह सब गलत है उसने कौरनली से बात की और कहा कि जान को फायर कर दो उसे कहती है कि जान बहुत ही expensive है और उससे pending वो नहीं बनाना चाहती बाद में उख खुद ही अपना mind change कर लेती है अगली दिन विलियम मारिया से मिलने के लिए आया उसने जो भी टूली फ्लावर्स बाई किये थे इसके papers उसे दिखाता है कहता है इससे हम अमीर बनेंगे और यहां से हमेशा के लिए दूर चले जाएंगे मारिया भी यह सब सुनकर बहुत खुश थी एक दिन जान ने सोफिया को टूली फ्लावर्स लाने के लिए कहा उसके हाथ में उसे रख कर उसके बहुत ही ब्यूटिफल सी पेंटिंग बनाता है एक दिन बहुत सारा करेज गैदर करकर सोफिया जान के घर पर आया हुआ था मरिया ने दर्वाजा खोला तो जान उसे कहता है कि मैं उसे लेटर लिखूंगा जब उसने सोफिया को लेटर लिखा तो ये लेटर कॉर्नेलिस बढ़ता है इस लेटर में लिखा था कि उसोफिया की टूली फ्लावर्स के साथ अपने घर पर पेंडिंग बनाना चाहता है ये flowers बहुत ही expensive थे तो पहले Cornelis से मना कर रहा था पर बात में हो गया था सुबा जाना और शाम में वापस आ जाना Sophia flowers लेकर जान के पास आई और एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है painting बनाने के बहाने इनका affair start हो गया था एक दिन विल्यम ने जो tulips buy किये थे ये वो देखने के लिए आया नवन उसे tulips दिखाते हों notice करती है कि विल्यम के tulips में एक rare type का tulips भी है जो से अमीर कर देगा विल्यम को देखकर बहुत खुश हुई अगली दिन ही उसने अपने fees sale करने का business बन कर दिया आज मरिया से मिलने के लिए आया नहीं इस बात से मरिया ज़रा upset हो गई थी नेकसिन में हम देखते है कि आज शाम का Cornelis और सोफिया का अपने friend से मिलने का plan था सोफिया को जान से मिलना था तो इस सवजे से Cornelis के साथ आने के लिए हो मना कर दिया Cornelis कहता है कि अगर तुम नहीं आओगे तो मैं भी नहीं जाता पर सोफिया ने का मेरी तबियत खराब नहीं है पर तुम्हें अपने friend से मिलना चाहिए उसे जाने के लिए force करती है parallel में हम देखते है कि William अपने tulips को sale करने के लिए market में आया और उसे बहुत अच्छी price मिली अब वो अमिर बन चुका था तो directly मारिया से मिलने के लिए आया मारिया की तरह कपड़े पहने हुए सोफिया जान से मिलने के लिए घर से बाहर नेकली William को लगा कि वो मारिया ही है उसे आवज लगाता है पर सोफिया रुकती नहीं William ने फिर उसका पीछा किया सोफिया जान से मिली और उसे kiss कर रही थी William उसे सही दरीगे से देखनी पाया उसे लगता है कि मारिया का ही जान के साथ affair चल रहा है और इस वज़े से वो बहुत ही heartbroken हो गया intimate होने के बाद जान और सोफिया एक दुसरे से I love you कहते है एक दुसरे की बिना जी नहीं सकते अपने heartbreak के बाद विल्यम दारू पिने के लिए आया एक sex worker को पता था कि विल्यम के पास बहुत सारे पैसे है उसके पास आती है विल्यम उसे दूर करता है पर उस लड़की ने उसके सारे पैसे चुरा लिये थे ये पता चलने के बाद वो बहुत ही disturb हो गया उस लड़की के ब्रदर के साथ उसकी fight हो जाती है विल्यम अपनी life के सारी important चीज़े आज खोच चुका था तो यहाँ से हो चला जाता है रात में Cornelis जब घर पर आया तो उसके आने से थोड़े टाइम पहले सोफिया घर पर आई हुई थी वो बाल-बाल उसकी नजरों से बच जाती है विल्यम को जो भी लगा उसके साथ जो भी हुआ इसके बारे में मरिया को कुछ भी पता नहीं था उसे लगता है कि विल्यम ने उसे धोका दिया इस वज़े से बहुत ही डिस्टब हो गई थी सारी बाते उसने सोफिया से कही उसने ये भी कहा कि मैं अब प्रेग्नन्ट हूँ ये एक बड़ा प्रॉलम था अगर इसके बारे में कॉर्णेलिस को पता चला तो मारिया को काम से निकाल देगा मारिया अपने फैमिली के पास भी नहीं लोट सकती वो शरम से मर जाना चाहती है सोफिया उससे कहती है तुम्हारे सिक्रेट रखने में तुम्हें हेल्प करूंगी पर अगर कॉर्णेलिस को पता चला तो तुम्हें काम से निकाल देगा मारिया गहती कि तुम्हें मुझे प्रोटेक करना पड़ेगा वरना मैं कॉर्णेलिस को तुम्हारे और जान के बारे में पता दूँगी इस बात से सोफिया डर गई थी इसके बारे में वो जान से बात करती है एक रात कॉर्णेलिस डिस्टब होकर बैठा हुआ था सुफिया बुछती कि क्या हुआ कॉर्णेलिस कहता है शायद गौड्स मुझ पर जरा नाराज है फर्स टाइम जब मेरी वाइफ प्रिग्नन थी तो उसे बहुत तकलिफ हो रही थी मैंने डॉक्टर से कहा था कि अगर मेरी वाइफ या बेटे की बीज में अगर आपको कोई चूज करना होगा तो मेरे बेटे को चूज करना इसी डिसीजन की वज़े से उसकी वाइफ और बेटे की डोनों की डेथ होगे अब कॉर्नलिस को लगता है कि गौड उसे पनिश कर रहे है सोफिया कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं आपको बताने नहीं वाली थी पर मैं प्रेगनन्ट हूँ ये सोफिया ने जूट कहा था अभी अभी उसे एक आइड़ा आया है वो मारिया से कहती है कि हम एक नाटक करेंगे मैं प्रेगनन्ट हूँ इस तरीके से सब लोगों को दिखाएंगे जब तुमें बेबी होगा तो वो मेरा बेबी है इस तरीके से हम सब लोगों को बताएंगे इससे हमेशा तुम अपने बच्चे के पास रहे पाऊगी और मेरी ब्रॉलम भी सौल हो जाएगी ये सब करना डिफिकल्ड था पर फिर भी सोफिया ने डिसाइड कर लिया था पहले जिस बेइमान डॉक्टर के पास हो गई थी उसी को फिर से जूट कहने के लिए हायर वोग कर लेती है वो जूट मूट से सोफिया का चेक अप करने के लिए आता है वो हमेशा कॉर्नलिस को रूम से बाहर निकल देते थे और वो मारिया का चेक अप करता उस डॉक्टर ने कॉर्नलिस को ये भी खा था कि तुम्हें इस बार बेटा होने वाला है कॉर्नलिस बात से बहुत ही खुश था एक दिन काम करते होग मारिया को उल्टी आके सोफिया भी उसके पीछे-पीछे दुसरे रूम में आ जाती है उन्होंने कॉर्नलिस के सामने प्रिटेंड किया कि जैसे सोफिया कोई उल्टी आ रही है इसी दरीके से उसे हमेशा वो बेवकूब बनाते गए एक दिन सोफिया और जान चब एक साथ थे तो सोफिया उसे कहती है मेरे मरने के बाद ही कॉर्नलिस मुझे छोड़ सकता है वो अपने बच्पन के बारे में चश के बारे में बता रही थी यही बताते हुए टुलिप्स गार्डन के बारे में भी वो बता देती है जान को इस टुलिप्स के गार्डन के बारे में नहीं पता था उसे अड़ा आता है कि अगर इस गार्डन से उसने कुछ टूलिव चोरी कर लिये तो अमीर बन सकता है और सोफिया के साथ कही भी जा सकता है यही चोरी करने के लिए रात में अपने फ्रेंड के साथ पहुचा नने देख लेती है और जो उसे उसे सर पे मार कर बेहोश कर देती है सुबह होश आने के बाद जान सारी सिचुएशन नन को बताता है उसने कहा कि वो सोफिया से बहुत प्यार करता है इसी वज़े से उसने सब कुछ किया था वो एक चांच चाता था और इस टूलीफ का बिजनेस करना चाता था नन भी उस पर तरस खा कर ये बिजनेस करने के लिए उसे परमीशन दे देती है उसने कहा कि तुम्हें जो भी कमीशन मिलेगा इससे तुम ट्रेडिंग कर सकते हो जान को इस सब सुनकर बहुत अच्छा लगा उसने ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दिया था इस सब बिजनेस के बारे में कुछ नॉलेज आने के पाथ जान को इसमें एक उपरचिनेटी दीखिए इसके बारे मैं नन से बात करता है सब एक्समेशन सुनने के बात नन नन भी उसे टूली फ्लावर का सीड सेल करने की पर्मीशन दे दी थी अगर इसमें हो सकसेस हो गया तो सोफिया के साथ कही भी जा सकता है अचानक से मरिया का लेबर स्टार्ट हो गया सोफिया उसे लेकर उपर के रूम में चली जाती है उन्हेंने डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर कॉर्नलिस को उनके रूम में आने ही नहीं देता थोड़ी देर में नीचे आया कॉर्नलिस पूछता है कि क्या सब कुछ ठीक है डॉक्टर ने बूचा कि कुछ पिछले दिनों सूफिया का body temperature ज़्यादा था कॉर्णलिस ने कहा कि पिछले दिनों में उसे हाथ नहीं लगाया क्योंकि डॉक्टर ने उसे बताया था कि प्रेंडनसी के वक्त उसके साथ intimate ना हो ये सारा सूफिया का ही plan था थोड़ी दर में मरिया की delivery successful होती है पर डॉक्टर नीचे आकर कॉर्णलिस से गये थे तुमारी wife की date हो चुकी है उपर सूफिया ने लेट कर मरने का नाटक किया इस बात से कॉर्णलिस को बहुत बुरा लगा वो सूफिया से बहुत प्यार करता था इस बार उसके लिए बेबी नहीं तो सूफिया जादा important थी ये सारी बाते जब वो डॉक्टर को पता रहा था तो इस सब कुछ सूफिया ने सुना था कॉर्णलिस उसकी इतनी care करता है और उस पर cheat कर रही है ये सब realize करकर सूफिया को बहुत तकलीफ होती है अब वो इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकती थी ये नाटक हज से बहार चला गया था कॉर्णलिस डिस्टब होकर लास्ट टाइम सूफिया को किस करना चाता था पस सब लोग उसे रोक लेते हैं इसके parallel में हम देखते है इस giant tulips की trade करता है उसके पास एक real spaces थी तो इस वज़े से उसे बहुत बड़ा profit हुआ सूफिया को एक coffin में डाल कर ले जाया जाता है ये सब करने में जान के फ्रेंडी उसे help कर रहे थे कॉर्णलिस बहुत ही emotional हो गया था अपनी newborn baby का नाम भी वो सूफिया रखता है मारिया उसे promise करती है कि मैं आपकी बेटी का अपनी खुद की बेटी की तरह खयाल रहूंगी जान जब trade करकर घर पर आया तो जीन भी लोगों से उसने पहले पैसे लिये थे ये सारे उसके घर पर मुझूद थे जान को trade के पैसे मिलने के पहले टुलिफ फ्लावर के सेड को डिलेवर करना पड़ेगा सब लोग उसे बिना पैसो के घर से बाहर नहीं निकलने दे रहे थे जान ने फिर अपने फ्रेंड को कहा ये जाओ और नंसियो फ्लावर लेकर आओ जान का फ्रेंड पियक कर था तो उसने वान किया था कि प्लीज आज कुछ भी मत पीना सुफिया जान के फ्रेंड के घर पर पहुची तो वो रिलाइस करती है कि उसने एक बहुत बड़ी मिस्टेक की है वो इस तरीके से कॉर्नेलिस को धोका नहीं देना जाती वो फिर से उसके घर जाने लग जाती है जान के फ्रेंड ने नंसे वो फ्लावर ले लिया पर रस्ते से आते वक्त उसने एक आदमी को एक एनिमल को मारते हो देखा उसे बचाने के लिए रूख गया एनिमल को बचाने के लिए सब लोग उसे चेयर करने लग जाते है और वही पर वो दारू पीने लग गया ऐसे ड्रंक होकर वो जान के पास वापस आया जान पुछता है कि फ्लावर का है उसका फ्रेंड ड्रंक था और वैसे उसने उस फ्लावर को खा लिया था उसने सब कुछ बरबाद कर दिया सोफिया घर पर पहुँचती है कॉर्नलिस को अपनी बेटी के साथ देखती है उसने रियलाइज किया कि अपनी गल्दी सुधारने के लिए उसे लेट हो चुका है वो अपनी शौल नदी में फेक कर वहाँ से चली जाती है आज विल्यम सीटी में फिर से वापस आ चुका था यानि मारिया का बॉइफ्रेंड उसके बेटी का फादर वो मारिया से मिलने के लिए आया मारिया कहती कि तुम कहा गए थे विल्यम ने कहा कि मैं आफरिका में था ये सुनकर मारिया उसे मारने लग जाती है विल्यम ने कहा कि तुमने मुझपर चीट किया था इसी वज़े से मैं चला किया मारिया कहती कि जान के साथ मेरा नहीं तो सोफिया का अफेज चल रहा था उसने सारा सच-सच उसे बता दिया ये सब बताती हुए कॉर्नेलिस सब को सुन लेता है इससे कॉर्नेलिस को शौक लगा और इस पर वो बहुत सोचता है उसने मारिया को एक लेटर लिखा जिसमें लिखा था कि अपने बेटी का तुम अच्छे से खैल रखना वो यहाँ का घर और सारा बिजनेस मारिया और विल करकर वहाँ से चला जाता है वो एक न्यू कंट्री में फिर से अपनी लाइफ नूली स्टार्ट करता है जान को जब पता चला कि सोफिया फिर से कॉर्नेलिस के पास चली के तो उसे ढूनने की बहुत कुशिश करता है नदी में सोफिया ने शौल फिका था ये देखकर जान को लगा इसमें डूप कर सोफिया की डेथ हो गई है इससे उसे बहुत बुरा लगता है इसके बाद मूवी में डारेक्ली आठ साल पीत गय है इतने टाइम में जान एक बहुत ही अच्छा आर्टिस बन गया था तो एक दिन नन उसे मिलने की लाई चर्च की वाल पर पेंट करने का कॉंट्रेक्ट उसे वो दे देती है नन ने नोटिस किया इस जान ने सोफिया की बहुत सारी पेंडिंग्स बनाई हुए है वो हमेशा उसी की याद में पेंडिंग करता रहता है एक दिन जब जान चर्च में पेंडिंग कर रहा था तो वही पर उसने सोफिया को नो मारिया और विल्यम अब बिजनेस की वज़े से रीच हो चुके थे तो अच्छी लाइफ जी रहे थे यह पूरी स्टोरी मारिया अपनी बेटी सोफिया को बता रही थी चोटी सोफिया को भी लगता था वो कॉर्नलिस की बेटी है पर मारिया यह स्टोरी सुना कर उसे सब मूवी की हैपी एंडिंग हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इससे लाइक और गमेंट जरू कर दीजेगा यह बहुत सारी इससी तरीके से मूवीज लेकर आत रहे तो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइको के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया